कौनसे स्टॉक में इन्वेस्टर ने ज्याधा कमाया। 11.2014 को स्टॉक प्राइज थी। 11.2020 को स्टॉक प्राइज थी। 23.ока 2020 को जब Nifty लाइसट पर था तब श्टॉक प्राइज थी। और करन प्राइस है। 1-1-2014 के दिन 1,00,00 रुपए दोनों स्टोक्स में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करंट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करें दोनों में से किसी स्टॉक में इंवेस्ट करें Nifty 50 स्टॉक्स में इंवेस्ट करें या FD में करें दोनों शेर के और Nifty के annualized return परसंटेज हमने देखें वही return परसंटेज अगर बविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आये देखते हैं झाल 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 आये दिया झाल झाल कि वहार झाल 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 Thank you.